Hello friends, welcome to best English classes. मैं हूं प्रतीक तंवर और आज हम पढ़ रहे हैं विलियम शेक्सपियर का सबसे ज़्यादा famous drama Romeo and Juliet. इसका पूरा नाम है the excellent and lamentable tragedy of Romeo and Juliet, जिसे अर्ली मिड 1590 के आसपास लिखा गया और 1597 में इसको पब्लिश करवाया गया। इसका स्टाइल या जो शैली है वो ट्रैजिक ड्रामा की है और इस प्ले की जो सेटिंग है वो इटली के वेरोना सिटी की है। इसकी स्टोरी बहुत कमाल की स्टोरी है, बहुत पसंद आएगी आपको और स्पेशली उन लोगों को तो बहुत ही पसंद आएगी जिन्हें लव स्टोरीज बहुत पसंद है। So friends, without doing further ado आइए शुरू करते हैं Romeo and Juliet. Let's start. तो सबसे पहले इस स्टोरी के करेक्टर्स को समझेंगे ताकि स्टोरी को हमें समझने में थोड़ी आसानी हो। ये स्टोरी दो खानदानों या फैमिलीज़ की लड़ाई के बारे में है। एक फैमिली है मॉन्टेगेज और दूसरी है कैपुलेट्स, और इनके करेक्टर्स को हम लोग समझते हैं। देखिए, Romeo एक 16 साल का लड़का है जो मॉन्टेगेज फैमिली का है। इसे जूलियट नाम की एक गर्ल से लव हो जाता है जो कैपुलेट्स फैमिली की है और 13 इयर्स की है। लड़का है 16 साल का, लड़की है 13 साल की। इस जूलियट की एक नर्स है जो कि इसकी बहुत क्लोज है, इसकी मदर से भी ज़्यादा इससे क्लोज है क्योंकि इसी ने इसे पाल पोस कर बड़ा किया है। अब मॉन्टेग फैमिली जो Romeo की फैमिली है, उनके हेड हैं Romeo के पापा, और इनकी फैमिली कैपुलेट्स फैमिली से बहुत ज़्यादा नफरत करती है। ये आपस में इनकी ज़बरदस्त दुश्मनी है। इनकी वाइफ हैं जिन्हें हम लेडी मॉन्टेग के नाम से देखेंगे कहानी में, Romeo की मदर हैं ये। अब दूसरी तरफ कैपुलेट्स फैमिली के हेड हैं जूलियट के पापा, है ना। और ये आपको मैंने पहले ही बता दिया, कैपुलेट्स और मॉन्टेग्स की आपस में बहुत बड़ी दुश्मन है, दुश्मनी है। इनकी वाइफ है लेडी कैपुलेट्स, जूलियस की, जूलियट की माँ है और कैपुलेट की पत्नी है। और लेडी कैपुलेट ने अपने बेटी की पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी एक नर्स को दे रखी है, उन्होंने ही इसे पाल पोस कर बड़ा किया है। ओके, सो इतने करेक्टर्स हमको समझ में आ गए, हीरो कौन है, हीरोइन कौन है और उनके पेरेंट्स। और आ, इन दोनों फैमिली में एक बेनवोलियो है जो कि मॉन्टेग्स का भतीजा है, यानी Romeo का कज़िन है। ओके, इस फैमिली का भतीजा है। वहीं कैपुलेट्स के अंदर भी एक भतीजा है, यानी जूलियट का कज़िन, उसका नाम है टाइबैल्ट। तो एक दो नए करेक्टर आ गए, एक है बेनवोलियो और एक है टाइबैल्ट। ओके, इसके अलावा Romeo का एक फ्रेंड है मर्क्यूटियो। मर्क्यूटियो का भी जिक्र आएगा कहानी में।
Romeo का बहुत ही क्लोज फ्रेंड है और इस स्टोरी का एक इंपॉर्टेंट करेक्टर भी है। आगे सब धीरे धीरे समझ में आएगा। Okay next collect next character है फ्लेयर लॉरेंस। ये सेंट फ्रांसिस संप्रदाय के एक साधु हैं। सेंट फ्रांसिस Romeo और जूलियट दोनों का एक दोस्त है। ओके, जो सेंट फ्रांसिस हैं वो Romeo और जूलियट दोनों के एक दोस्त हैं जो आगे जाके स्टोरी में इन दोनों की मदद करेंगे। अब इनके अलावा दो और करेक्टर्स हैं। पहले हैं काउंट पेरिस, ये एक बहुत अमीर आदमी है, बहुत पैसे वाला है। ये प्रिंस के दरबार में किंग्समैन है और ये जूलियट से शादी करना चाहता है। ठीक है, एक बार दोबारा बता रहा हूँ, काउंट पेरिस जो कि प्रिंस के दरबार में किंग्समैन है और जूलियट से शादी करना चाहता है, और दूसरे खुद प्रिंस। ओके, ये दोनों करेक्टर्स को भी आप ध्यान रखें, काउंट पेरिस और प्रिंस। ये वेरोना सिटी के लीडर हैं। ओके, अब ये करेक्टर समझ लिए हमने, अब हम स्टार्ट करते हैं हमारी स्टोरी। तो इस स्टोरी की स्टार्टिंग होती है वेरोना नाम की जगह से, जो कि इटली में है। यहाँ इन दोनों ख़ानदानों में दुश्मनी है और ये दुश्मनी बहुत ही फेमस है। कॉन्टैक्ट्स और कैपुलेट्स एक दूसरे से ख़ानदानी दुश्मनी रखते हैं और निभाते चले आ रहे हैं दुश्मनी, एक दूसरे के खून के प्यासे हैं। अब इस ड्रामा की स्टार्टिंग में इन दोनों फैमिलीज़ के सर्वेंट्स के बीच में आपस में लड़ाई हो जाती है और तब बेनवोलियो, जो मॉन्टेग फैमिली के अंदर भतीजा है, इस लड़ाई को रोकने की कोशिश करता है, पर तभी टाइबेल्ट, जो दूसरी फैमिली का भतीजा है, वो वहाँ पे लड़ने आ जाता है। तो ये लोग ज़बरदस्त लड़ाई करने लग जाते हैं। फाइनली प्रिंस के वहाँ पर आने पे लड़ाई रुकती है। अब प्रिंस उन दोनों फैमिलीज़ को वार्निंग देते हैं कि यदि ऐसा दोबारा हुआ तो तुम्हारे लिए अच्छा नहीं होगा। दोनों ही फैमिलीज़ को ये वार्निंग दी जाती है। अब मोंटैग और उनकी वाइफ लेडी मोंटैग, इन दोनों ने बेनवोलियो से पूछा कि बेटा बेनवोलियो, जब ये लड़ाई हो रही थी तब Romeo कहाँ था? तो बेनवोलियो ने कहा कि Romeo आजकल बड़ा खोया खोया सा रहता है, बिल्कुल अपने आप में अलग सा, पता नहीं क्या बात है, पता तो करना पड़ेगा कि वो किसी के साथ प्यार में तो नहीं है। अब आगे स्टोरी में पता चलता है कि Romeo रोज़लिन नाम की एक लड़की से वन साइडेड प्यार में है। मतलब Romeo से रोज़लिन प्यार नहीं करती है, Romeo रोज़लिन से प्यार करता है। और बेनवोलियो ने उससे प्रॉमिस किया है कि मैं उस लड़की को बुलाने में मदद करूँगा। बेनवोलियो जो कज़िन है वो अपने कज़िन Romeo की हेल्प करेगा।
उधर दूसरी तरफ काउंट पेरिस ने कैपुलेट फैमिली के जो हेड हैं मिस्टर कैपुलेट, उनसे कहा कि मैं आपकी जो इकलौती बेटी जूलियट है उनसे शादी करना चाहता हूँ। तो कैपुलेट कहते हैं कि काउंट पेरिस सर, आप कुछ समय के लिए वेट कीजिए क्योंकि जूलियट अभी बहुत छोटी है, सिर्फ थर्टीन ईयर्स की है। आप एक काम करें, एक नाइट को आप हमारे यहाँ पे डिनर के लिए आइए हमारे घर पर, और आपको हम जूलियट से मिलवा देते हैं, वो भी आपको देख लेगी तो खुश हो जाएगी। अब फ्रेंड्स आगे क्या होता है कि कैपुलेट फैमिली का एक सर्वेंट है जो दावत में इनविटेशन किन किन को देना है, जो गेस्ट की लिस्ट है उसे हाथ में लेकर टाउन में घूम रहा है कि किस किस को पार्टी में इनवाइट करना है तो उनको मैं इनविटेशन देकर आऊँ। अब कैपुलेट फैमिली के घर में आज नाइट में जो डिनर पार्टी है और वो नौकर उसकी लिस्ट लेकर घूम रहा है, पर प्रॉब्लम ये है कि उस बेचारे को पढ़ना नहीं आता था। अब इसने बैनवोलियो और Romeo को रोका हेल्प के लिए। देखिए, दुश्मन को रोक लिया गलती से। उन दोनों ने लिस्ट ली उसकी हेल्प करने के लिए। तब Romeo ने लिस्ट में रोजलिन का नाम देखा और वो बहुत एक्साइटेड हो गया। अब क्या करे, अब इन्होंने भी प्लानिंग करी कि हम भी पार्टी में जाएंगे। तो यहाँ पे उन्होंने थोड़ी सी चीटिंग कर ली। वहाँ दूसरी तरफ जूलियट, उसकी मदर, उसकी नर्स, तीनों ये डिस्कशन कर रहे हैं कि काउंट पेरिस आज हमारी पार्टी में आ रहे हैं। उन्होंने जूलियट को ये भी बताया कि काउंट पेरिस बहुत अच्छे आदमी हैं, बहुत तारीफ़ की उन्होंने कि वो ऐसे हैं वैसे हैं। अब जूलियट को क्या है, वो तैयार हो गई मिलने के लिए कि ठीक है भाई मिल लेते हैं। उधर Romeo, उसका कज़िन बेनवोलियो और उसका फ्रेंड मर्क्यूटियो, ये तीनों जने जो फ्रेंड्स हैं, अब ये तीनों मास्क पहन के पार्टी में आ जाते हैं, गेट क्रैश कर लेते हैं। गेट क्रैश यानी बिन बुलाए मेहमान बन के वहाँ पे भेस बदल के टपक पड़ते हैं। अब पार्टी में जाते ही Romeo ने जब जूलियट को देखा तो वो सब कुछ भूल गया, वो एकदम लट्टू हो गया, रोजलिन को भी भूल गया जिसके चक्कर में वो पार्टी में आया था, क्योंकि अब वो जूलियट का दीवाना हो गया, जूलियट से उसको प्यार हो गया। अब इस फैमिली का जो लड़का है टाइबेल्ट, भतीजा, उसने Romeo की आवाज़ पहचान ली कि ये Romeo है जो मास्क पहनकर हमारी पार्टी में घुस आया है, हमारी फैमिली की पार्टी में, इसकी इतनी हिम्मत। उसने जाके कैपुलेट को बता दिया, पर कैपुलेट ने बोला इसको जाने दो, मैं इस पार्टी में लड़ाई झगड़ा नहीं चाहता। तो अब हम देखते हैं कि स्टोरी में Romeo Juliet के साथ प्यार में पड़ चुका है, वो पार्टी में उसका हाथ पकड़ लेता है और पोइट्रीज गाता है, बहुत सारी बातें करता है और जूलियट को किस करने की कोशिश भी करता है। अब इसका सीधा साधा सेंस ये है कि जूलियट को भी Romeo पसंद आने लग जाता है, बट उनके दोनों के प्यार में सबसे बड़ी प्रॉब्लम है उनका फैमिली वेंडेटा, उनकी पुश्तैनी दुश्मनी परिवार की।
लेकिन उन्होंने इस बात की केयर नहीं की। पार्टी के बाद में Romeo अपने फ्रेंड्स को लेकर जूलियट के घर के बाहर गया, एक दीवार पर चढ़ गया उसे देखने के लिए। और उन्होंने बहुत सारी प्यार भरी बातें की, मैं तुमसे बहुत बेइंतहा प्यार करता हूँ, इश्क है, मोहब्बत है एटसेट्रा एटसेट्रा। अब Romeo अपने फ्रेंड फ्रायर लॉरेंस के पास गया। उसने फ्रायर लॉरेंस को अपनी और जूलियट की शादी की बात की कि क्या तुम हमारी शादी करवा सकते हो। अब फ्रायर लॉरेंस को Romeo की बात थोड़ी अजीब लगी, क्योंकि कुछ समय पहले तो Romeo किसी और लड़की रोजलिन के लिए रोता था और अब ये जूलियट के लिए रो रहा है। पर वो शादी के लिए एग्री हो गया कि ठीक है मैं करवा दूंगा, क्योंकि उसे ये लगा कि इस मैरिज से उन दोनों फैमिलीज़ की जो दुश्मनी है उसमें शांति आ जाएगी। अब स्टोरी में आगे क्या होता है, Romeo और उसके दोस्त बताते हैं कि जो टाइबेल्ट है वो तुम्हें लड़ाई के लिए चैलेंज कर रहा है। टाइबेल्ट कौन? जूलियट का कजिन। अब Romeo इससे नहीं लड़ना चाहता। अब Romeo Juliet की नर्स से कहता है कि तुम जूलियट की, जूलियट को इस इस जगह पे भेज देना, मैं उसका वेट करूँगा और हम दोनों शादी कर लेंगे। अब Romeo के कहे अनुसार जूलियट वहाँ पहुँच जाती है और फ्रायर लॉरेंस इन दोनों की मैरिज करवा देता है। अब फ्रेंड्स, ये जो टाइबेल्ट था ना, जूलियट का कजिन, इसने Romeo को ढूंढ लिया और उससे लड़ने लगा। Romeo नहीं लड़ना चाहता था इससे, क्योंकि उसे ये लगता था ये जूलियट का कजिन है, इसे मारना ठीक नहीं है। तो अब Romeo ने इसके ऊपर कोई हाथ वाथ नहीं उठाया। लेकिन ये जो Romeo का दोस्त है ना मर्क्यूटियो, ये टाइबेल्ट से लड़ पड़ा। तो Romeo को उसे छुड़ाने की कोशिश करनी पड़ी। अब आगे क्या होता है, जो टाइबेल्ट है ना, Romeo के दोस्त मर्क्यूटियो को अपनी तलवार से घायल कर देता है और वहाँ से भाग जाता है। अब Romeo ने गुस्से में, क्योंकि Romeo के दोस्त मर्क्यूटियो को मारा है, उसके ऊपर तलवार लगाई है, तो वो गुस्से में टाइबेल्ट को जान से मार देता है। उसने गुस्से में जूलियट के कजिन को मार दिया और फिर वो वहाँ से भाग जाता है। ये सब खत्म होने के बाद प्रिंस वहाँ पे आते हैं। तो बेनवोलियो ने प्रिंस को पूरी घटना बताई कि ऐसा ऐसा हुआ और गलती से Romeo के हाथों टाइबेल्ट का मर्डर हो गया। अब प्रिंस ने यह डिक्लेयर कर दिया कि Romeo को वेरोना से बैनिश किया जाता है, उन्हें बाहर निकाला जाता है तड़ी पार, और अब वो यहाँ वापस लौट के नहीं आ सकता। उधर दूसरी तरफ जूलियट Romeo का बेसब्री से वेट कर रही है। तब जूलियट के पास उसकी नर्स आती है और उसे बताती है कि आपके कज़िन टाइबेल्ट को Romeo ने मर्डर कर दिया है और वो वहाँ से भाग गया है और प्रिंस ने वेरोना से उसे बैनिश कर दिया है। जूलियट जूलियट जब ये सब बातें सुनती है तब भी वो Romeo को ही सपोर्ट कर रही होती है, उसी की साइड ले रही होती है।
और वो कहती है, ज़रूर टाइबल्ट ने ही कुछ ना कुछ किया होगा, तभी Romeo ने उसे मारा। वो अपनी नर्स को कहती है कि Romeo के पास जाओ और उससे कहो मैं उसका वेट कर रही हूँ, वो मेरे पास आए। अब वो प्रीस्ट, वो पुजारी जो थे फ्रायर लॉरेंस, जिसने Romeo Juliet की शादी करवाई थी, उसने Romeo को बताया कि तुम्हें बैनिश कर दिया गया है। Romeo, तुमने टाइबल्ट का मर्डर किया है, उस जुर्म में अब तुम्हें ये शहर को छोड़कर जाना होगा। Romeo बहुत परेशान होता है, बहुत सैड हो जाता है और सुसाइड करने की कोशिश करता है। तभी जूलियट की भेजी हुई नर्स उसके पास आती है और बोलती है, जूलियट तुम्हारा वेट कर रही है Romeo. अब फ्रायर लॉरेंस भी Romeo से कहता है, मैं तुम्हारी कुछ मदद करता हूँ, तुम सुसाइड मत करना, तुम एक काम करो, कल सुबह मैंटुआ पहुँच जाना, एक जगह का नाम है, तुम वहाँ पहुँच जाना, मेरे मैसेज का वेट करना। दूसरी तरफ जूलियट की फैमिली ने ये डिसाइड कर लिया कि तीन दिन के अंदर अंदर जूलियट की हमें मैरिज करानी है काउंट पेरिस से। लेडी कॉपलेट्स ने जूलियट से कहा, मतलब अपनी बेटी से कहा कि तुम्हें काउंट पेरिस से शादी करनी ही होगी। तब जूलियट ने इसका बहुत ही विरोध किया, उसे मना किया, तो बेचारी को धमकियां मिलने लगी, तुमने ऐसा किया तो ऐसा कर देंगे, वैसा किया तो वैसा कर देंगे, तुम्हें काउंट पेरिस से मैरिज करनी ही होगी। अब जूलियट के पास कोई और ऑप्शन नहीं था, वो फ्रायर लॉरेंस के पास गई। उसने फ्रायर लॉरेंस से रिक्वेस्ट की कि मुझे इस आप प्रॉब्लम से बचाएं, अगर आपने ऐसा नहीं किया तो मैं सुसाइड कर लूँगी। अब फ्रायर लॉरेंस का ये फ़र्ज़ था कि वो जूलियट की हेल्प करे। उसने एक वायल में, वायल यानी एक शीशी में जूलियट को एक ड्रग दी और कहा कि तुम इसे अपनी वेडिंग से एक रात पहले खा लेना। इसे खाने के बाद ऐसा लगेगा कि 42 आवर्स तक ऐसा लगेगा, 42 घंटों तक कि तुम मर चुकी हो। अब जब तुम्हारी फैमिली को लगेगा कि तुम मर चुकी हो तो वो तुम्हें दफनाने के लिए तुम्हारे फैमिली टाउन में लेकर आएंगे, और जब तुम्हें होश आएगा तो तुम्हें टूम से निकाल कर मैं मैंटुआ ले जाऊंगा जहाँ पे Romeo है। मतलब इन लोगों ने ऐसी प्लानिंग करी कि एक दवाई देंगे, उससे ऐसा सबको लगेगा कि तुम मर चुकी हो पर तुम एक्चुअल में ज़िंदा रहोगी, और फिर अपने भाग जाएंगे। अब जूलियट इस प्लान के लिए रेडी हो जाती है। वो अपनी फैमिली के पास गई, उसने अपनी फैमिली को अपने बुरे बिहेवियर के लिए उनसे माफ़ी मांगी, तो जूलियट की फैमिली खुश हो गई। उसने कहा ठीक है, कल तुम्हारी शादी पेरिस के साथ करवा देंगे। अब उस रात जूलियट ये सोच रही थी कि क्या मुझे ये ड्रग लेनी चाहिए या नहीं। वो बहुत कन्फ्यूजन में थी, उसको बड़ा कन्फ्यूजन था। तब उसने ये फाइनल डिसाइड किया कि मैं ये ड्रग ले लूँगी। अब जूलियट ने वो ड्रग ले ली। अब जब उसकी फैमिली उसके पास आई तो उसे मरा हुआ देखा। बहुत सब दुखी हो गए, परेशान थे कि जूलियट ने सुसाइड कर लिया, क्यों किया। अब ये फ्रायर लॉरेंस उनके पास आए और उन्हें समझाया कि अब क्या कर सकते हैं भाई, जो होना था सो हो गया, बट जूलियट अब स्वर्ग में होगी और जहाँ भी होगी खुश होगी, अब आप उसे दफनाने की तैयारी करें।
दूसरी तरफ मंटुआ में Romeo के एक सर्वेंट ने आकर उसको ये बता दिया कि जूलियट की डेथ हो गई है। अब Romeo को नहीं पता है कि वहाँ पे वो ड्रग वगैरह की कोई बात। तो जैसे ही इसे पता चला कि जूलियट की डेथ हो गई है, वो बर्दाश्त नहीं कर पाया इस चीज़ को। वो उसने ये कहा, मैं भी अभी के अभी मरना चाहता हूँ। वो एक दवा खाने में गया, वहाँ एक आदमी जो दवा बेच रहा था, बहुत पुअर टाइप था, उसने उससे जहर मांगा मरने के लिए, पर ऐसा करना तो गुनाह था, क्योंकि क्रिश्चियनिटी में सुसाइड करने को सबसे बड़ा सिन, सबसे बड़ा पाप कहा गया है। बट अब उसे तो कुछ पता ही नहीं है ना बेचारे को कि ये एक्चुअल में फेक न्यूज़ है, वो मरी नहीं है। अब फ्रायर लॉरेंस और जूलियट की आपस में क्या प्लानिंग हुई है इसको नहीं पता है। अब फ्रायर जॉन नाम का एक दूसरा पुजारी था, उसको कहा कि जूलियट की ये जो फेक डेथ की न्यूज़ है उसे Romeo को दे के आओ। फ्रायर लॉरेंस ने फ्रायर जॉन, एक दूसरा जो पुजारी है, उससे कहा कि जूलियट की ये जो फेक न्यूज़ की डेथ है ये Romeo को दे दो, कहीं वो कुछ उल्टा सीधा ना कर दे, प्लानिंग के बारे में उसे बताओ। तो फ्रायर जॉन ने मना कर दिया कि मैं नहीं जाऊंगा, किसी को पता चल गया तो मुझे ये लोग जाति बाहर कर देंगे, समाज से बाहर कर देंगे। तो फ्रायर लॉरेंस ने उससे कहा कि अरे यार, तुम इस मैटर की सीरियसनेस को समझो, अभी तीन घंटों में जूलियट जाग जाएगी और ये अगर अपने पास में Romeo को नहीं देखेगी तो मुझ पे गुस्सा करेगी, तुम जाओ और जाकर उसे बता दो। अब देखिए कहानी में दूसरी तरफ काउंट पेरिस, जिसे जूलियट की शादी होनी थी, वो जूलियट की कब्र पर आया है, अपने साथ में फ्लावर्स और लेकर आया है। अब वहाँ पे Romeo आ गया जूलियट की कब्र के पास, ये सोचकर कि आखिरी बार जूलियट को देख लूँ, उसके बाद जहर पी के मर जाऊँगा। जैसे ही वो वहाँ पहुँचा तो काउंट ने अपने आप को वहाँ छुपा लिया। अब Romeo ने जूलियट को कब्र से बाहर निकाला तो काउंट ने मौका देखकर उस पर हमला कर दिया। अब मैंने आपको बताया था कि Romeo के आने पे वो छुप गया था, तो इसने हमला कर दिया। अब Romeo ने कहा, मुझसे तुमसे मेरी कोई दुश्मनी नहीं है, तुम क्यों मुझसे उलझ रहे हो। अब वो माने नहीं, ज़बरदस्ती Romeo से लड़ रहे हैं। ज़बरदस्ती Romeo से लड़े तो Romeo ने उसे मार दिया। मारना ही पड़ा, क्या करता। आपने देखा होगा कि Romeo पहले टाइबल्ट को भी नहीं मारना चाहता था, पर मारना पड़ा क्योंकि वो आगे बढ़ के लड़ रहा था, और यहाँ पे काउंट पेरिस भी उससे ज़बरदस्ती लड़ रहा था, तो Romeo ने उसे मार दिया। उसे मारने के बाद वो जूलियट के पास गया और रोने लगा। और फाइनली Romeo ने एक बार आखिरी बार जूलियट को देखा, उसे किस किया और इसके बाद में वो जहर पी के सुसाइड कर लिया उसने। अब थोड़ी देर बाद जूलियट को होश आया, उसने देखा Romeo मरा पड़ा है। फ्रायर लॉरेंस भी वहाँ पे पहुँच गए। उन्होंने जूलियट को सब बताया कि ऐसा ऐसा हुआ। जूलियट बेचारी Romeo की मौत बर्दाश्त नहीं कर सकी और उसने भी खुद को मार दिया।
पास में एक चाकू पड़ा था जिससे खुद को मार लिया उसने। अब इन दोनों की डेथ के बाद वहाँ पे बहुत सारी भीड़ आ गई, प्रिंस भी आ गए। फ्रायर लॉरेंस ने प्रिंस को सब कुछ बताया कि सर ऐसा ऐसा हुआ है, इन दोनों ख़ानदानों की आपसी दुश्मनी की वजह से इनकी जान चली गई। अब प्रिंस ने दोनों ख़ानदानों को समझाया कि तुम दोनों ही फैमिलीज़, तुम दोनों फैमिली सज़ा के लायक हो। दोनों फैमिलीज़ ने अपनी गलती मानी और ये फ़ैसला किया कि Romeo and Juliet की एक गोल्डन मूर्ति बनवाई जाए जिससे आने वाली जनरेशन इस प्रेम गाथा को जान सके। और इसी के साथ में ये स्टोरी फिनिश होती है। यदि आपको मेरी ये छोटी सी कोशिश अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल बटन पर क्लिक करें। Thank you so much.